एक्ट्रेस, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर नीना गुप्ता अपनी एक्टिंग के साथ अफेयर्स और मॉडर्न सोच को लेकर काफी मशहूर रही है। नीना गुप्ता का जन्म दिल्ली में चार जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था। उन्होंने सनावर लॉरेंस स्कूल से पढ़ाई की, उसके बाद उन्होंने मास्टर डिग्री संस्कृत में हासिल की। नीना गुप्ता अस्सी के दशक में मशहूर क्रिकेटर विवियन रिचर्ड्स के साथ अपने अफेयर्स को लेकर काफी चर्चा में रहीं। उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में विवियन रिचर्ड्स से शादी किए बिना ही बेटी मसाबा को जन्म दिया था। बिन ब्याही मां बनकर उन्होंने समाज को चर्चा का एक और विषय दे दिया। उस वक्त नीना गुप्ता की काफी आलोचना भी हुई थी, लेकिन उन्होंने समाज की कोई परवाह नहीं की। बता दें कि विवियन रिचर्ड्स क्रिकेट की दुनिया के बड़े नामों में शुमार हैं। जब विवियन ने नीना गुप्ता से मुलाकात की तो वो पहले से ही शादीशुदा थे। यह बात जानते हुए भी नीना और विवियन का अफेयर चला। विवियन रिचर्ड्स से दिल टूटने के बाद नीना गुप्ता ने साल दो हज़ार आठ में दिल्ली में रहने वाले विवेक मेहरा से शादी कर ली। विवेक पेशे से चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। दोनों ने बड़े गुपचुप तरीके से अमेरिका में शादी की थी। नीना का कहना है कि भले ही विवियन से उन्होंने शादी नहीं की, लेकिन उनकी बेटी मसाबा लगातार विवियन से संपर्क में रहती हैं। मसाबा अपनी मां नीना गुप्ता को अपना रोल मॉडल मानती हैं। मसाबा अब एक सफल फैशन डिजाइनर हैं। फिल्मों की बात करें तो नीना गुप्ता ने उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म वो छोकरी के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड जीता था। नीना ने कई अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों में भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इनमें गांधी, इन कस्टडी, कॉटन मेरी जैसी फिल्में शामिल रही है। हिंदी फिल्मों में नीना गुप्ता ने खलनायक, बाजार सीताराम, वो छोकरी जैसी बेहतरीन हिंदी फिल्मों में काम किया है। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें। रोजाना ऐसी ही मजेदार और रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।